आज की क्लास में हम पढ़ने वाले हैं थर्मोडायनेमिक सिस्टम के बारे में। साथ में हम SURROUNDING को भी स्टडी करेंगे और थर्मोडायनेमिक वेरिएबल और इक्वेशन ऑफ स्टेट को भी डिस्कस करेंगे। तो आइए समझते हैं क्या होता है थर्मोडायनेमिक सिस्टम। देखिए, बोला यह जाता है डेफिनेशन के according, an assembly of a very large number of particle having certain value of pressure, volume and temperature is called thermodynamic system. यानी कि बहुत सारे पार्टिकल्स को आप एक साथ असेंबल कर दो। मतलब क्या है यहाँ पे? मतलब ये है कि कुछ भी कॉन्स्टिट्यूएंट पार्टिकल ले लो। फॉर एग्जांपल यहाँ पे आपने एक एटम ले लिया, ठीक है, और यहाँ पे आपने कोई दूसरे एलिमेंट का दूसरा एटम ले लिया, या फिर यहाँ पे आप कोई सब्सटेंस ले लो, एक्स वाई जेड एक सब्सटेंस ले लो, और इन सभी को असेंबल कर दो जिनका कोई सर्टेन प्रेशर हो, ठीक है, वॉल्यूम हो और टेम्परेचर हो, और उनको जब आप एक जगह पर रख देते हो बेसिकली, तो ये कहलाता है थर्मोडायनेमिक सिस्टम। यानी कि ये पूरा पूरा सिस्टम है। सिस्टम के अंदर वो पार्टिकल्स भी आते हैं, वो कंटेनर भी आता है जिसके अंदर वो प्लेस है, और उसके अलावा उन सभी का अपना एक डेफिनेट प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर, ये सब कुछ होता है। तो ये हमारे सामने एक थर्मोडायनेमिक सिस्टम हो गया, राइट। अब ये जो थर्मोडायनेमिक सिस्टम है ये डील किससे करेगा? ये डील करने वाला है हीट से, ठीक है, ओके। आगे बढ़ते हैं, अब समझते हैं SURROUNDING क्या होता है। तो सिस्टम को छोड़ के जो भी चीज आपके पास बच के रह जाती है वो सभी SURROUNDING के ही पार्ट होते हैं। फॉर इंस्टेंस अगर आपको यहाँ पे समझाऊं मैं, तो आप यहाँ पे सिस्टम के अलावा कुछ नोटिस करने की कोशिश करो, जैसे कि ये आपका सिस्टम है, बट इसके अलावा ये सारा जो आउटसाइड वाला पोर्शन है ये किसमें कंसीडर किया जाएगा? ये कंसीडर किया जाएगा SURROUNDING के अंदर, राइट, ओके। अब हम बात करते हैं SURROUNDING के कुछ और एस्पेक्ट को, जैसे कि भी SURROUNDING का ना डायरेक्ट इफेक्ट जो होता है वो सिस्टम पे पड़ता है। अगर मान लो कि SURROUNDING के अंदर कुछ टेम्परेचर इंक्रीज कर गया तो फिर वो सिस्टम के ऊपर भी इफेक्ट डालेगा, बशर्ते कि सिस्टम के वॉल जो हैं वो एडियाबैटिक नहीं होने चाहिए। अगर एडियाबैटिक होंगे फिर तो SURROUNDING का कोई भी इफेक्ट जो है वो सिस्टम पे डायरेक्ट इंपैक्ट नहीं डालेगा। अदरवाइज SURROUNDING और सिस्टम का आपस में रिलेशन बहुत गहरा होता है। तो आपको ये बात समझ आ गई, ओके। अब हम बात करते हैं थर्मोडायनेमिक वेरिएबल के बारे में। तो देखो, बोला यह जाता है कि the quantities like pressure, volume, temperature which help us to study the behaviour of a thermodynamic system is called या आर कॉल्ड थर्मोडायनेमिक वेरिएबल। यानी कि इस सिस्टम की बिहेवियर को समझने के लिए जिन भी चीजों का आप इस्तेमाल करते हो उन सभी एस्पेक्ट को ना थर्मोडायनेमिक वेरिएबल के अंदर काउंट किया जाता है। अब आप समझो एक बार कि, कि अगर आप मान लो बाहर से इसमें कोई हीट प्रोवाइड कराते हो और एक प्रोसेस हो जाता है अंदर, कोई भी रिएक्शन हो जाता है, कोई भी प्रोसेस हो जाता है, फिर आप उसको समझोगे कैसे? तो आपको कैसे पता चलेगा कि वो प्रोसेस जो है वो अकर हुआ या फिर उसके अंदर कोई रिएक्शन जो है वो टेक प्लेस किया? आप इन सब चीजों को ना किसी पैरामीटर के थ्रू एनालाइज करते हो और उन्हीं को हम कहते हैं थर्मोडायनेमिक वेरिएबल। फॉर एग्जांपल जो पहला पैरामीटर होगा वो होगा आपका प्रेशर। आप प्रेशर देख के आइडेंटिफाई करोगे, आप वॉल्यूम से अंदाजा लगाओगे कि इस सिस्टम के अंदर कुछ ना कुछ प्रोसेस जो है वो अकर किया। तीसरा आपके पास निकल के आता है टेम्परेचर, और चौथा निकल के आता है आप नंबर ऑफ मोल्स। अगर आपके मास में मतलब मोल्स में सब्सटेंस के चेंजेस आते हैं तो भी आप कह दो कि हाँ कोई ना कोई थर्मोडायनेमिक प्रोसेस जो है वो हुआ है। तो ये सब ना हम थर्मोडायनेमिक वेरिएबल की मदद से समझ पाते हैं। ओके, आगे बढ़ते हैं, हम समझते हैं कि इक्वेशन ऑफ स्टेट क्या होता है। अब इक्वेशन ऑफ स्टेट से पहले आप स्टेट डिस्कस करते हैं। चलिए, स्टेट का मतलब क्या होता है कि फिलहाल वो किस फॉर्म में प्रेजेंट है, इसका बेसिक मतलब यही है। अब हम इक्वेशन ऑफ स्टेट की जब बात करते हैं तो इक्वेशन का मतलब होता है anything which you can convert mathematically. तो यहाँ पे बोला गया है कि the mathematical relation between pressure, volume, temperature of a thermodynamic system is called equation of state. यानी कि जो तीन मेजर फैक्टर होते हैं, तीन मेजर वेरिएबल आप कह लो, जिनमें पहला क्या था आपका प्रेशर, वॉल्यूम और टेम्परेचर। अगर इनको आप मैथमेटिकली कन्वर्ट कर लेते हो एक इक्वेशन के तौर पे तो वही आपका इक्वेशन ऑफ स्टेट कहलाता है। तो अगर हम आइडल गैस के ऊपर अगर इन्हीं फैक्टर्स को ना मैथमेटिकली कन्वर्ट करने की कोशिश करें तो हमारे पास जो इक्वेशन बन के आता है वो आता है P V is equals to N R and T, where P stands for pressure, V stands for volume, N stands for number of moles, R stands for जो आपका रेट कांस्टेंट होता है और T stands for temperature. अब हम बात करेंगे थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम के बारे में। तो ये थर्ड, थर्ड क्वेश्चन है असल के अकॉर्डिंग। यहाँ बोला गया है कि भाई डिफाइन करो थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम क्या होता है, और फिर आपसे बोला गया है कि आप ये बताओ कि आप इसे अटेंड कैसे करोगे। लेट सपोज कि कोई चीज नहीं है इक्विलिब्रियम में, तो अगर आप चाहते हो कि वो इक्विलिब्रियम में आ जाए, वो सिस्टम इक्विलिब्रियम में आ जाए, तो आप उस सिस्टम को अटेंड कैसे कराओगे। तो सबसे पहले होता क्या है इक्विलिब्रियम, देखो बोला यह गया है कि two system are said to be in thermodynamic या फिर thermal equilibrium with each other if they have the same temperature. यहाँ पे बात यह है थर्मल इक्विलिब्रियम का। थर्मल मतलब होता है टेम्परेचर और इक्विलिब्रियम मतलब होता है इक्वल, यानी कि दो सिस्टम अगर उनका टेम्परेचर आपस में एक जैसा हो जाए तो आप उनको क्या कहोगे, आप उनको कहोगे कि वो थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम में अब एग्जिस्ट करते हैं। कंसीडर कीजिए यहाँ पे दो गैसेस को ए एंड बी, जिनको कि आपने डिफरेंट डिफरेंट वेसल्स के अंदर प्लेस किया हुआ है। Let the pressure and volume of gases be P A and V A and P B and V B respectively. अब आप इस डायग्राम के अंदर देखो, आपको यह ये डायग्राम ध्यान से दिख गया होगा। इसके अंदर ना हमारे पास एक कंटेनर है जिसके दो चैम्बर आपने बना रखे हैं और इन चैम्बर को आपने सेपरेट कर रखा है वॉल के थ्रू। अब ये वॉल कैसा होगा ये भी हम डिस्कस करेंगे। इन चैम्बर में जैसे ये पहला चैम्बर है, इसके अंदर आपने जो गैस फिल किया उसका नाम ए दे दो और इसके अंदर जो भी गैस फिल किया उसका नाम आप बी दे दो। ओके, जो भी इस गैस का प्रेशर होगा उसको आप पी ए बोलो और जो इस गैस का वॉल्यूम होगा उसको आप वी ए बोलो। इन अ सिमिलर वे इस गैस के प्रेशर को पी बी बोलोगे और वॉल्यूम को वी बी बोलोगे। अब as shown in figure 12.1a, यानी कि ये जो फिगर आपको दिख रहा है इसके अंदर जो मैं चीज समझाने वाला हूं इसमें होगा क्या, if the two vessels are separated by an adiabatic wall, यानी कि जो मैंने बोला इसको सेपरेट करना है, इन चैम्बर को सेपरेट करना है जिस वॉल से, वो है आपका एडियाबैटिक। अब सवाल है कि एडियाबैटिक होता क्या है। एडियाबैटिक का मतलब है एक ऐसा वॉल जो कि बिल्कुल भी अलाउ नहीं करता है हीट के इंटरचेंज को, यानी कि अगर आपके इस वाले चैम्बर के अंदर टेम्परेचर 50 डिग्री है और इस वाले में 20 डिग्री है तो ऐसा नहीं होगा कि ये temperature higher to lower transfer हो जाएगा, बिकॉज ये वॉल अलाउ नहीं करता उसको।
उसको इंसुलेट करके रख देता है। तो इसे वॉल को हम कहते हैं adiabatic wall. Then any possible pair of values PA and VA will be in equilibrium with any possible values of PB and VB. अच्छा, अगर आपको इस, इन दोनों को इक्विलिब्रियम में करना है तो एक कंडीशन ये हो सकती है, मान लो कि किसी भी पॉइंट पे या किसी भी एक जगह पे हो सकता है कि भाई PA और PVA की जो वैल्यू है वो मे बी इक्वल हो जाए PB और VB के इक्वल। यही एकमात्र सिनेरियो है जब ये इक्विलिब्रियम में होंगे। अब इसकी भी कोई गारंटी नहीं है कि ये इक्वल हो जाएँ। अगर ऐसा हो जाता है तब आप कहोगे इक्विलिब्रियम में, अगर नहीं होता तो नहीं है इक्विलिब्रियम में, राइट? ओके, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि ये वॉल अलाउ करेगा, अगर नहीं भी होंगे तो ये वॉल अलाउ तो नहीं कर रहा इसको कि इधर जाके अपने आप को स्टेबल कर लो एक दूसरे के अकॉर्डिंग, ऐसा तो नहीं कर सकते। अगर इत्तेफाक से ये दोनों इक्वल मिल गए तो इक्विलिब्रियम में, अदरवाइज नहीं है इक्विलिब्रियम में। मगर अगर दूसरे डायग्राम में आप ध्यान से देखो तो ऐसा कुछ है नहीं। इस डायग्राम के अंदर आपके पास जो वॉल है वो है डाइथर्मल। डाइथर्मल वॉल का मतलब ये होता है कि एक ऐसा वॉल जो अलाउ करे हीट के इंटरचेंज को, यानी कि अगर इसका टेम्परेचर कुछ और है और इसका टेम्परेचर कुछ और है तो ये आपस में हीट को इंटरमिक्स कर लेंगे, टेम्परेचर को इंटरचेंज कर लेंगे और उसके बाद जो टेम्परेचर है वो एक दूसरे में एक जैसा हो जाएगा। कैसे समझाते हैं आपको। मान लीजिए कि इसका टेम्परेचर है 50 डिग्री और इसका टेम्परेचर है 30 डिग्री, राइट। और हमें इतना पता है थर्मल प्रॉपर्टीज ऑफ मैटर को पढ़ने के बाद कि टेम्परेचर का एक्सचेंज होता है higher portion to lower portion में। अब अगर ये हायर पे 50 डिग्री सेल्सियस है, let suppose this is at 50 degree and this is at 30 degree, so इसमें से टेम्परेचर तब तक इसमें फ्लो करता रहेगा जब तक कि ये दोनों आपस में बराबर ना हो जाए। यानी कि अगर ये 40 और ये 40 जब हो जाएँगे उस पॉइंट के बाद इसका टेम्परेचर इधर फ्लो नहीं करेगा। और अगर टेम्परेचर दोनों का इक्वल हो गया तो फिर आफ्टर सम टाइम इनके प्रेशर और वॉल्यूम भी जो है वो मान लीजिए सेम हो जाते हैं। मान लीजिए कि शुरू शुरू में इसका प्रेशर था पीए और वॉल्यूम था वीए, इसका प्रेशर क्या था पीए और वॉल्यूम पीए और वॉल्यूम था वीए, और दूसरे वाले का था पीबी और वॉल्यूम था वीबी। लेकिन इंटरचेंज करने के बाद जो नया रिजल्टिंग प्रेशर और वॉल्यूम आएगा वो आएगा पीए डैश और वीए डैश, और दूसरे वाले का आएगा पीबी डैश और वीबी डैश। और ये वो वाले प्रेशर्स और वॉल्यूम होंगे जो कि इक्विलिब्रियम में होने के बाद अटेंड किए गए हैं। तो आप इस केस में ये कह सकते हो कि ये जो दोनों सिस्टम है एक दूसरे के रिस्पेक्ट में इक्विलिब्रियम में। तो इक्विलिब्रियम में होने का, थर्मल इक्विलिब्रियम में बेसिकली होने का एक ही क्राइटेरिया होता है कि टेम्परेचर के बेसिस पे क्या आप अपने आप को जस्टिफाई कर रहे हो, whether your temperature are equal to each other और not. If the two system has same temperature then you might say that they both consist at same equilibrium, right. So ये हमारा टॉपिक ऑफ द डिस्कशन था।